नमस्कार, मैं दिव्य प्रकाश LV IAS में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों I hope आप सभी लोग बहुत बेहतर होंगे, बहुत अच्छे होंगे और स्टडी भी अच्छी चल रही होगी। तो निश्चित रूप से ro/ARO का एग्जाम नजदीक है और यूपीपीसीएस का भी एग्जाम नजदीक है, तो आप लोगों को बहुत एक्टिवली पढ़ाई करनी होगी बेहतर रणनीति के साथ। और रणनीति यही है कि एक तो Current Affairs को कोरिलेट करके पढ़ा कीजिए, ताकि यदि आप Current Affairs पढ़ते हैं तो ज्योग्राफी का भी सेक्शन, मैप का भी सेक्शन कंप्लीट हो जाए। जिसे पॉलिटी से कोई टॉपिक है उसको कोरिलेट कर लेंगे तो पॉलिटी के आर्टिकल्स भी कंप्लीट हो जाएंगे। कुछ स्टैटिक जीके का भी जो पोर्शन है जो सामान्य तौर पे पूछा जाता है एक फैक्ट के तौर पे, वह भी कंप्लीट हो जाए। तो आपका प्रयास यही होना चाहिए कि हम एक बेहतर रणनीति के तहत पढ़ाई करेंगे ताकि हमारे हाथ में रिजल्ट हो। तो इसी उम्मीद के साथ दोस्तों पेन कॉपी साथ में रखिएगा, भारत का मैप और विश्व का मैप यानी कि एटलस भी अपने साथ में जरूर रखिएगा। <clears throat> यदि किसी लोकेशन की बात हो, किसी देश, किसी सागर महासागर की बात हो, किसी देश की बात हो, किसी राज्य की बात हो, तो आप एक बार देख सकें। तो चलिए अब बिना देरी किए पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है। पहला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। क्या दोस्तों, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा एक राष्ट्र एक चुनाव, वन नेशन वन इलेक्शन की बात हो रही है। यह पॉलिटिक्स से रिलेटेड टॉपिक है और यह प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है और मुख्य परीक्षा के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ro/ARO में तो मुख्य परीक्षा में क्या है, निबंध लिखना है, बाकी तो ऑब्जेक्टिव होगा जीएस। तो निबंध में भी यह आपके लिए उपयोगी साबित हो सकता है। इसके पक्ष में तर्क क्या है, इसके विपक्ष में तर्क क्या है, चुनौतियां क्या हैं, क्या होना चाहिए, तो उसी से संबंधित प्रश्न है। तो आपको प्रीलिम्स के हिसाब से इसको देखना है। तो देखते हैं प्रश्न की प्रश्न क्या है। तो कह रहा है, हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा एक राष्ट्र एक चुनाव, वन नेशन वन इलेक्शन से संबंधित आठ सदस्यीय उच्च स्तरीय समिति का गठन पूर्व राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में किया गया है। याद रख लीजिएगा, वन नेशन वन इलेक्शन से संबंधित जो व्यवहारिक पक्ष है उसके लिए एक हाई पावर्ड कमेटी का गठन पूर्व राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में किया गया है। यह एक आठ सदस्यीय कमेटी है। दूसरा स्टेटमेंट है, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान लागू होने के पश्चात लोकसभा और सभी राज्य विधानसभाओं का जो चुनाव है वह एक साथ होता रहा और नाइनटीन सिक्सटी सेवन तक ऐसा चलता रहा, यह जो परंपरा थी। ठीक है। एंड थर्ड स्टेटमेंट है, भारतीय संविधान के भाग चौदह में अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस तक क्या रखा हुआ है, निर्वाचन आयोग से संबंधित प्रावधान की बात की गई है। तो बताना है कि सही कथन कौन सा है, क्या तीनों सही है, कोई एक सही है या गलत है। तो जल्दी से एक बार सभी लोग आंसर भी जरूर करते रहिएगा। तो देखते हैं, तो पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है, रामनाथ कोविंद जी की अध्यक्षता में एक हाई पावर्ड कमेटी का गठन किया गया है जो आठ सदस्यीय है।
यदि आप बात करेंगे, पहले हम इस क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं फिर। तो आठ सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है किसकी अध्यक्षता में? रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में। और मुद्दा क्या है? एक देश एक चुनाव, यानी कि भारत एक देश है और एक देश में बहुत सारे राज्य हैं, तो इनका चुनाव अलग अलग कई बार, जैसे अभी भी पांच राज्यों का चुनाव, विधानसभा चुनाव हो रहा है, इसके बाद से खत्म होगा, तब तक फिर लोकसभा का चुनाव शुरू हो जाएगा, आम चुनाव शुरू हो जाएगा। तो इसीलिए इसके बारे में बहुत दिनों से ऐसी बातें चल रही है, क्योंकि उन्नीस सौ सड़सठ तक तो ऐसा होता भी रहा है। अभी 2018 में भी बात कर लेंगे तो 2018 में जो विधि आयोग है उसने भी एक साथ चुनाव कराने के लिए अपने कुछ तर्क दिए थे कि धन का बचत होगा, संचय होगा, प्रशासनिक जो मशीनरी है वो एक्टिवली काम करेगी, जो सुरक्षा बलों पर अनावश्यक जो तनाव है उसको कम किया जा सकता है। तो उसका भी एक सुझाव था 2018 में। लेकिन हाल ही में यानी कि सितंबर 2023 में केंद्र सरकार के द्वारा, किसके द्वारा दोस्तों? केंद्र सरकार के द्वारा एक गठन किया गया हाई पावर्ड कमेटी का, जो इसकी व्यवहारिक पक्ष क्या-क्या हो सकते हैं उसके बारे में बात करेगी। ठीक है, तो इन आठ सदस्यों को पूछ लेगा पहली चीज कि एक देश एक चुनाव के बारे में जो गठन किया गया है वह किसने किया है। पहला तो यह भी हो सकता है, मान लीजिए कुछ लोग नहीं जानते होंगे तो वो कह देंगे, सुप्रीम कोर्ट भी दे देगा कि एक देश से संबंधित चुनाव से संबंधित जो कमेटी है उसका गठन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किया गया है, केंद्र सरकार के द्वारा किया गया है। तो सामान्य सा फैक्ट है, आप, आप जानेंगे। तो यह केंद्र सरकार के द्वारा गठन किया गया है हाई पावर्ड कमेटी का, केंद्र सरकार ने इसको गठित किया है और पूर्व राष्ट्रपति अध्यक्ष हैं, लेकिन आठ इसमें मेंबर हैं। जो रामनाथ कोविंद जी हैं, जो पूर्व राष्ट्रपति हैं, वो तो अध्यक्ष हैं, इनके बारे में आप जानते हैं। ठीक है, अब जो आठ सदस्य हैं उनका नाम तो अमित शाह जी हैं, यदि जो आप जानना चाहें तो थोड़ा सा जान लीजिएगा, अमित शाह हैं जो केंद्रीय गृह मंत्री हैं। इसके अलावा लोकसभा में विपक्ष के नेता अधीर रंजन चौधरी हैं, मैं ऐसे ही लिख नहीं रहा हूं, मैं बता दे रहा हूं। अधीर रंजन चौधरी जी हैं जो लोकसभा में विपक्ष के नेता हैं कांग्रेस के। इसके अलावा गुलाम नबी आजाद हैं, संविधान विशेषज्ञ सुभाष कश्यप है, हरीश साल्वे एक बड़े वकील है वो है। इसके अलावा सीबीसी थे पहले पूर्व सीबीसी मुख्य सतर्कता आयुक्त संजय कोठारी जी। इसके अलावा आप एन के सिंह का नाम जानते होंगे जो आपके वित्त आयोग के अध्यक्ष रह चुके हैं। तो ये आठ लोग हैं, अमित शाह हैं, संजय कोठारी जी हैं, अधीर रंजन चौधरी हैं, इसके अलावा हरीश साल्वे हैं, सुभाष कश्यप हैं और संजय कोठारी हैं। तो इन आठों का नाम भी आपको एक बार, सात का नाम, एक तो जो आपके रामनाथ कोविंद हैं इनका नाम तो आपको वैसे भी पता है। तो इन आठ सदस्यों जो हाई पावर्ड कमेटी है वह एक देश एक चुनाव से संबंधित व्यवहारिकता की बात करेगी। अब क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए यह मुख्य परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन सेशन को बहुत ज्यादा टाइम नहीं लेना है, इसलिए प्रॉपर तरीके से हम शॉर्ट में इसको आगे बढ़ते हैं। अब इसमें जो जानने वाली बात है, पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है, दूसरे को चेक करते हैं। कह रहा है 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू होने के बाद लोकसभा और राज्य विधान, ये बिल्कुल सही है। तो संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से, आप इसके बारे में भी जान रहे हैं।
भारतीय संविधान की बात कर लेंगे तो संविधान की बात हो रही है तो अभी कल ही 26 नवंबर को क्या मनाया जाता है? संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्या दोस्तों? 26 नवंबर को ही संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि हमने संविधान को एडॉप्ट किया था, ठीक है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा के द्वारा संविधान को अपनाया गया था। पहले हम कानून दिवस के रूप में मनाते थे, बाद में सरकार ने इसका नाम परिवर्तित करके संविधान दिवस के मनाने की घोषणा कर दी 26 नवंबर को। तो यह भी पूछ लेता है, छोटा सा फैक्ट है, आपको याद रख लेना है। एंड तीसरा है, भारतीय संविधान का जो पार्ट 14 है 324 से 29 तक, वह निर्वाचन आयोग की बात कर रहा है। तो तीसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला दूसरा सही है, इसलिए आंसर तो इसका हो जाएगा एक और दो, लेकिन A is the right answer. लेकिन इस पे थोड़ा सा वर्क करते हैं। आपको यदि प्रीलिम्स पास करना है तो कुछ चीजों को तो जरूर आपको याद करना होगा। जैसे भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे, अभी तो साढ़े चार सौ से ज्यादा आर्टिकल्स हैं, तो आपको भारतीय संविधान का जो पार्ट है, जो शेड्यूल है, यानी कि जिसको आप अनुसूची कहते हैं, तो भारतीय संविधान में जो पार्ट हैं, जो शेड्यूल हैं, शेड्यूल बहुत इंपॉर्टेंट है। मूल रूप से पहले आठ ही अनुसूचियां थी, लेकिन अभी बारह अनुसूची हैं, उनको तो जरूर याद कर लीजिएगा। तो भारतीय संविधान का जो पार्ट 14 है वह इलेक्शन कमीशन से संबंधित नहीं है, वह यूपीएससी और स्टेट जो पीएससी है, यानी कि राज्य लोक सेवा आयोग, संघ लोक सेवा आयोग और राज्य लोक सेवा आयोग से संबंधित है, तो यह गलत हो गया है। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, यह भारतीय संविधान का जो पार्ट 15 है इसमें दिया गया है। तो भारतीय संविधान के पार्ट 15 में अनुच्छेद 324 से 29 तक निर्वाचन आयोग की बात की गई है। अब निर्वाचन आयोग से भी प्रश्न पूछा हुआ है, कुछ चीजें बहुत छोटा सा फैक्ट के तौर पे कह सकते हैं कि प्रथम फर्स्ट चीफ इलेक्शन यानी कि प्रथम जो चुनाव आयुक्त थे कौन थे, तो आपको बताना होगा। तो सुकुमार सेन, यह एक बार यूपीपीसीएस में ही पूछा हुआ है चार पांच साल पहले। सुकुमार, उसको क्वेश्चन से रिलेट करके पूछ लिया था, स्टेटमेंट वाइज तीन चार स्टेटमेंट थे, इसी में पूछा हुआ था। तो प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त जो आयुक्त थे उनका नाम था सुकुमार सेन। प्रथम महिला कहेंगे फीमेल, तो फर्स्ट फीमेल थी बी एस रमा देवी, यह भी पूछा हुआ है। तो एक बार आप <clears throat> इसको चाहें तो नोट कर सकते हैं। अब इसके अलावा चुनाव आयोग पहले एक सदस्य था, फिर बहु सदस्य हुआ, फिर एक सदस्य हुआ, अभी बहु सदस्य है, तो ये आप एक बार देख लीजिएगा, मैं इंडिकेट कर दे रहा हूं, ठीक है, आपको एक बार याद रखना होगा। अभी वर्तमान में तीन सदस्य है, तो कौन है अभी, और इससे संबंधित प्रश्न तो बहुत सारा पूछ लेता है, इससे संबंधित जो जो अमेंडमेंट हुए हैं, संशोधन हुए हैं, उनके बारे में जान लीजिएगा। और आर्टिकल एक जानना होगा, आर्टिकल भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद तिरासी है, भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद एक सौ बहत्तर है, वह लोकसभा एवं राज्य विधानसभाओं के बारे में बात करता है। एक सौ बहत्तर राज्य विधानसभाओं के कार्यकाल से संबंधित है, तिरासी है लोकसभा के कार्यकाल से संबंधित, तो उनको एक बार ठीक से पढ़ लीजिएगा, ऐसे ही आपके इंफॉर्मेशन के लिए जरूरी है। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट यानी कि अगला प्रश्न देखते हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोग भी इस पे वर्क करेंगे, ठीक है। प्रश्न है, अभी तेलंगाना में चुनाव भी हो रहा है, तेलंगाना में भी पांच राज्यों का विधानसभा चुनाव हो रहा है, उसमें से एक राज्य तेलंगाना है, ठीक है। तो प्रश्न है, प्रश्न निम्न कथनों पर विचार कीजिए। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा तेलंगाना में सम्मक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय, क्या दोस्तों सम्मक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय जो ये नाम है ये वहां के लिए बहुत प्रतिष्ठित नाम है, बड़ा सम्मान के साथ लिया जाता है। यह जनजाति है कोया जनजाति, उनकी यह एक तरीके से देवी के रूप में पूजा की जाती है। तो उन्हीं के सम्मान में वहां पे चुनाव का माहौल था और मुख्य अपने जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने नरेंद्र मोदी जी ने उन्होंने यह घोषणा की, ठीक है। और इसी संदर्भ में जो जन, आपका विश्वविद्यालय जो केंद्रीय विश्वविद्यालय जो अधिनियम है 2009, इसमें संशोधन किया गया और यहाँ पे केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना इस नाम से समक्का सरक्का केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय के रूप में स्थापना हेतु मंजूरी <clears throat> प्रदान कर दी गई, बजट भी अलॉट हो गया। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दूसरे को देखते हैं, समक्का सरक्का मेला एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय मेला है। कहा जाता है कि कुंभ मेला के बाद से यह दूसरा सबसे बड़ा मेला है। यह मेला तेलंगाना के मुलुगु जिले में, तेलंगाना के मुलुगु जिले के मेदराम गांव में आयोजित किया जाता है। समक्का सरक्का जठरा को तेलंगाना सरकार के द्वारा राज्य उत्सव के रूप में घोषित किया गया है। यह इस जो यह महोत्सव है इसका इतना सम्मान है, यह जो देवी हैं इनका इनका वहां पे इतना सम्मान है कि राज्य उत्सव के रूप में, और अभी केंद्रीय विश्वविद्यालय का नाम भी इन लोगों के नाम से रखा जा रहा है, ठीक है। याद रख लीजिएगा जो बारहवीं शताब्दी में जो काकतीय जो वंश था, ठीक है, उन शासकों के द्वारा जो सूखा पड़ा था वहां पे ड्रॉट की स्थिति थी, उसके बाद से टैक्स लगाया गया तो बहुत बड़े पैमाने पे विरोध हुआ और इन लोगों के ही नेतृत्व में, ठीक है। तो समक्का सरक्का एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय मेला है, तेलंगाना में लगता है। ये सब सारी बातें हैं दूसरे स्टेटमेंट है। तीसरा है जनजातीय गौरव दिवस 15 नवंबर को मनाया जाता है और आप इससे भी परिचित हैं होंगे। बिरसा मुंडा की जयंती के उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया जाता है। बिरसा मुंडा को जनजातियों के भगवान की संज्ञा दी जाती है, तो आप याद रख लीजिएगा। तो यह तीनों स्टेटमेंट चेक करते हैं तो यह तीनों स्टेटमेंट एक दो तीन यानी कि उपयुक्त सभी कथन सही हैं, सही कथन पूछ रहा है, यह तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अब इस पे वर्क करना है, यदि आपको प्रीलिम्स पास करना है तो सिर्फ क्वेश्चन से काम नहीं चलेगा। आपको क्या करना है कि कुछ चीजों को कोरिलेट करके पढ़ते रहेंगे तो कुछ ऐसी चीजें जो छूट सकती हैं वह छूटेंगी नहीं, आप प्रॉपर तरीके से तैयार कर लेंगे। जैसे जनजाति की बात हो रही है तो आपको बताना है कि जो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग है यानी कि नेशनल कमीशन फॉर एसटी यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो कमीशन है, तो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बारे में एक बार थोड़ा सा देख लीजिए। राष्ट्रीय एसटी कर देते हैं आयोग, अब आपसे प्रश्न पूछ लेगा कि राष्ट्रीय जनजाति आयोग के का गठन कब किया, मतलब किस आर्टिकल के अंतर्गत किया गया था, तो याद रख लीजिएगा यह एक संवैधानिक निकाय है और भारतीय संविधान का जो तीन सौ अड़तीस ए है, थ्री थ्री एट ए, वह एसटी कमीशन से संबंधित है। यानी कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस ए है वह एसटी कमीशन से संबंधित है। तीन सौ अड़तीस किससे है? एससी जन अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित है। एक बार जरूर इसको याद कर लीजिएगा, प्रश्न आपसे पूछ लेगा। और रामेश्वर उरांव अभी अनुसूचित अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष हैं, ठीक है, एक बार याद रख लीजिएगा। इसके अलावा अब जो यह विश्वविद्यालय है यह अलग-अलग चीजों उद्देश्यों के लिए अलग-अलग उद्देश्य क्या है, तेलंगाना में उच्च शिक्षा को बढ़ावा देगा, इसके अलावा जनजातियों की कला संस्कृति को बढ़ावा देगा, जनजातियों में शिक्षा का प्रसार होगा, तमाम सारे उद्देश्यों से इसकी स्थापना की जा रही है। तेलंगाना में अभी चुनाव भी हो रहा है, तो वैसे भी आपको जानना है। और तेलंगाना का गठन भी बहुत जल्दी हुआ था, तो तेलंगाना का गठन एग्जाम में पूछा हुआ है, तो आपको जल्दी से 2 जून 2014 को क्या हुआ था, तेलंगाना का एक राज्य के रूप में और भारत के 28वें राज्य के रूप में देख लीजिएगा, भारत के 28वें राज्य के रूप में 2 जून 2014 को तेलंगाना का गठन किया गया था आंध्र प्रदेश से अलग करके, और इसका जो कैपिटल है वह हैदराबाद है। <clears throat> अब आपको एक बार और इसका मैप जरूर देख लीजिएगा, क्या इसकी सीमा छत्तीसगढ़ से लगती है या नहीं लगती है, आंध्र प्रदेश से तो लगती है, महाराष्ट्र से लगती है या नहीं लगती है, तो एक बार मैप को भी जरूर देखिएगा। इसके अलावा तेलंगाना में लोकसभा की कितनी सीटें हैं, शॉर्ट में लिख रहे हो, राज्यसभा की कितनी सीटें हैं और विधानसभा की कितनी सीटें हैं। चूंकि विधानसभा का चुनाव हो ही रहा है, हमें पांच राज्यों की विधानसभाओं के बारे में तो जानना है। लोकसभा राज्यसभा भी जरूर जान लीजिएगा, इसलिए कि पांच राज्य हैं तो चर्चित है। सबसे ज्यादा राज्यसभा की कितनी सीटें किस राज्य में है, यह पूछा हुआ प्रश्न है, तो आपको राज्यसभा की सीटें तो याद कर लेनी है। लोकसभा की यहाँ पे तेलंगाना में सत्रह सीटें हैं, यहाँ राज्यसभा की सात सीटें हैं और विधानसभा की 119 सीटें हैं। कितनी है दोस्तों? विधानसभा की 119 सीटें हैं। तो 17 सीटें हैं आपकी लोकसभा की, सात सीटें हैं राज्यसभा की और विधानसभा की 119 सीटें हैं। और मुझे लगता है कि कम से कम 10-15 राज्यों की राज्यसभा की सीट तो आपको याद हो जाना चाहिए, और जिस भी राज्य में चुनाव हो उनकी लोकसभा सीटें, राज्यसभा सीटें और विधानसभा सीटें जरूर याद कर लिया कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रश्न पूछ लेता है, ठीक है। आप चाहें तो क्रॉस चेक कर सकते हैं। तो तेलंगाना का गठन दो हज़ार, दो जून 2014 को हुआ था। के चंद्रशेखर राव वहां के मुख्यमंत्री हैं, अभी वर्तमान में पहले से ही मुख्यमंत्री है गठन। और तमिल जो शाही सुंदरराजन है, तमिल शाही सुंदरराजन, वो वहां की गवर्नर हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोग एक बार वर्क जरूर करेंगे इसके ट्रेडिशनल को भी, जैसे कि इसका गठन कब हुआ था, लोकसभा की सीटें, राज्यसभा की सीटें, अभी ये बार बार बताने की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न है हाल ही में ताइवान द्वारा निम्न कथनों पर विचार कीजिए। हाल ही में ताइवान द्वारा अपने पहले स्वदेशी पनडुब्बी हाइकून का अनावरण किया गया। एक हाइकून पनडुब्बी जो स्वदेशी है, इंडिजिनस है, ताइवान के द्वारा ही बहुत सालों से प्रयास किया जा रहा है और हाल ही में उसका अनावरण किया गया है। पहला स्टेटमेंट है। दूसरा है, ताइवान के राष्ट्रपति साई इंगवेन तथा विलियम चिंगते उपराष्ट्रपति, यानी कि राष्ट्रपति तो साई इंगवेन हैं और विलियम चिंगते जो है वह उपराष्ट्रपति हैं। तो बताना है कि इसका सही कथन कौन सा है। तो दोस्तों याद रख लीजिएगा ये दोनों स्टेटमेंट सही है, एक और दो दोनों सही है। अब ताइवान के बारे में, तो ताइवान एशिया का देश है, पूर्वी एशिया का देश कह सकते हैं, चीन से लगा हुआ देश है, एक द्वीपीय देश है। ताइवान का जो कैपिटल है वो ताइपे है। चीन इसे वन चाइना पॉलिसी के अंतर्गत अपने अंतर्गत मानता है, उसे अलग मान्यता संप्रभु राष्ट्र के रूप में मान्यता नहीं देता है। और चीन का जो ये जो अभी ताइवान के जो ये उपराष्ट्रपति, इनसे तो चीन की एकदम हालत खराब रहती है। अभी वहां पे 2024 में चुनाव होने वाला है और जो विलियम चिंगते हैं वह उपराष्ट्रपति जो हैं वह राष्ट्रपति बनने वाले हैं और इसीलिए जो चीन है वह परेशान है। और वहां के जो राष्ट्रपति हैं उनका नाम है साई इंगवेन और ताइवान का जो कैपिटल है ताइपे, एक बार याद रख लीजिएगा। और एक बार देख लीजिएगा कि क्या संयुक्त राष्ट्र संघ के अंतर्गत इसे एक संप्रभु राष्ट्र के रूप में मान्यता है या नहीं। और मैप के थ्रू भी देखने की कोशिश कीजिएगा तो शायद संप्रभु राष्ट्र के रूप में ताइवान को मान्यता संयुक्त राष्ट्र नहीं देता है। अब इसके परिप्रेक्ष्य में चाइना मजबूत है, आप जान रहे हैं, ठीक है। तो जो ता, आप ताइवान जो देश है उसके राष्ट्रपति हैं आपके साई इंगवेन, विलियम चिंगते उपराष्ट्रपति हैं। 2024 में चुनाव होने वाला है स्टार्टिंग में, ये राष्ट्रपति बनने की संभावना है। चीन की हालत खराब है। ये अमेरिका गए थे जो वहां के राष्ट्रपति, तो भी चीन परेशान था, तो वह अलग बात हो सकती है। अब चीन क्यों परेशान है वह बात की बात हो, ठीक है। वह जानते हैं कि जो चीन का जो चीन की जो पॉलिसी है वह साम्राज्यवादी नीति है, इसी की वजह से चीन हमेशा परेशान रहता है। तो आगे बढ़ते हैं, एक बार ताइवान को भी मैप के थ्रू जरूर देखने की कोशिश कीजिएगा। बहुत अच्छा प्रश्न है और ऐसे प्रश्न भी पूछे जाते हैं और आप क्रॉस चेक करके चाहें तो देख सकते हैं। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? हाल ही में आदि गुरु शंकराचार्य, क्या दोस्तों हाल ही में आदि शंकराचार्य की एक विशाल प्रतिमा 108 फीट ऊंची मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में ओंकारेश्वर, याद रख लीजिएगा जो ज्योतिर्लिंग की बात होती है तो एक ज्योतिर्लिंग यहां मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में है जिसे ओंकारेश्वर के नाम से जानते हैं। मंधाता पर्वत पर स्थापित की गई है यह जो आदि शंकराचार्य की जो मूर्ति है।
इसे एकात्मकता की मूर्ति स्टैचू ऑफ वननेस की संज्ञा दी गई है, यानी कि कहा गया है कि यह स्टैचू ऑफ वननेस है, यानी कि एकात्मकता की मूर्ति इसका नाम दिया गया है। ठीक है, इसका जो अनावरण है वह वहां के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा किया गया है। पहला स्टेटमेंट है। दूसरा है, विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ यूनिटी गुजरात के भरूच जिले में, यानी कि जो भरूच डिस्ट्रिक्ट है, नर्मदा नदी के पास साधु बेट नामक स्थान पर है। दूसरा स्टेटमेंट ये है। एंड तीसरा है, अक्टूबर 2023 में अमेरिका के मेरीलैंड में डॉक्टर बी आर अंबेडकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया, इसे स्टैचू ऑफ इक्वालिटी का नाम दिया गया। एंड लास्ट डी ऑप्शन है, विश्व की दूसरी सबसे ऊंची मूर्ति spring temple Buddha, spring temple of Buddha Thailand में स्थित है। तो बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन गलत है। तो याद रख लीजिएगा, पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा 108 फीट ऊंची जो प्रतिमा है आदि शंकराचार्य की, जिनका जन्म केरल में हुआ था, कलाडी गांव में हुआ था, वह खंडवा जिले में ओंकारेश्वर में मंधाता पर्वत पर स्थित है। यह बिल्कुल सही है, इसे स्टैचू ऑफ वननेस की संज्ञा दी गई है। दूसरा स्टेटमेंट यानी कि जो बी ऑप्शन है वह भी सही है। स्टैचू ऑफ यूनिटी जो 182 मीटर है, जो विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है, स्टैचू ऑफ यूनिटी इसकी जो एक सौ बयासी फीट है, सॉरी, यह विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है। विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा की संज्ञा दी गई स्टैचू ऑफ यूनिटी गुजरात के भरूच जिले में नर्मदा नदी के पास साधु बेट नामक स्थान पर है। यह विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है। मैरीलैंड में एक प्रतिमा का अनावरण किया गया डॉक्टर बी आर अंबेडकर की, और यह भारत के बाहर सबसे ऊंची प्रतिमा है भगवान उनकी डॉक्टर बी आर अंबेडकर की। डॉक्टर बी आर अंबेडकर की बात करेंगे तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर की एक प्रतिमा ऑलरेडी हैदराबाद में सबसे जो भारत की ऊंची प्रतिमा है वो अलग है। यह भारत से बाहर सबसे ऊंची प्रतिमा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की। इसे नाम जो दिया गया है स्टैचू ऑफ इक्वालिटी नाम दिया गया है। तो स्टैचू ऑफ वननेस आदि शंकराचार्य की मध्य प्रदेश खंडवा जिले में, स्टैचू ऑफ यूनिटी सरदार पटेल की मूर्ति है और इसे स्टैचू ऑफ यूनिटी की संज्ञा दी गई है। कहां पे? गुजरात के भरूच जिले में। स्टैचू ऑफ इक्वालिटी जो बी आर अंबेडकर की प्रतिमा है, अभी हाल ही में अमेरिका के मैरीलैंड में इसकी स्थापना की गई है, इसे स्टैचू ऑफ इक्वालिटी का नाम दिया गया है। और जो विश्व की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा है स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा, वह सबसे ऊंची तो है लेकिन वह थाईलैंड में नहीं है, चीन में है। जब आप जानते हैं तालिबान के शासन के बाद से जब भगवान बुद्ध की जो ऊंची प्रतिमा थी उसको तोड़ दिया गया था, उसके बाद से इस मूर्ति की स्थापना की गई थी। तो स्प्रिंग टेम्पल जो बुद्धा है वह चीन में स्थित है, यानी कि यह थाईलैंड में नहीं है, यानी कि इसका जो आंसर है वह डी है। असत्य कथन, सही कथन कौन सा नहीं था, तो डी इसका सही कथन नहीं, यानी कि गलत है, इसका आंसर हमें मिल गया। तो विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा 182 मीटर स्टैचू ऑफ यूनिटी है। दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा है आपका स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा, चीन में स्थित है। ठीक है, तो एक बार Statue of Unity, Statue of Oneness, Statue of Equality, Statue of Unity, इनको जरूर एक बार देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। महत्वपूर्ण प्रश्न है करंट के हिसाब से। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। हाल ही में श्रेया थाविसिन, क्या दोस्तों हाल ही में श्री श्रेया थाविसिन थाईलैंड में प्रधानमंत्री चुने गए हैं, यानी कि श्रेया श्री श्रेया थाविसिन है वो जो थाईलैंड के प्रधानमंत्री चुने गए हैं हाल ही में। थाईलैंड आसियान संगठन के अंतर्गत शामिल देश है। थाईलैंड की सीमा लाओस, कंबोडिया, मलेशिया और म्यांमार से लगती है। अब कह रहा है कि उपयुक्त में से सही कथन चुने, तो बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो दोस्तों यह दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं। थाईलैंड के प्रधानमंत्री तो चुने गए हैं और इस संगठन आसियान के अंतर्गत थाईलैंड शामिल है और इसकी जो सीमा है वह लाओस से लगती है, कंबोडिया से लगती है, मलेशिया और म्यांमार से लगती है। लेकिन हम इसको देखेंगे मैप से ताकि चीजें क्लियर हो सके। यानी कि जो स्टेटमेंट है या क्वेश्चन है ये तो सॉल्व हो गया। अब हम इसको मैप के थ्रू देखने की कोशिश करते हैं, तभी तो प्रश्न बनेगा। याद रख लीजिएगा ये आपके सामने मैप है। मैप पे देखेंगे तो जो आसियान है, Association of South East Asian Nation, यानी कि एशिया के दक्षिण पूर्व में जो स्थित देश है उनका एक संगठन है आसियान, और इसकी स्थापना 1967 में की गई थी। कब की गई थी दोस्तों? 1967 में आसियान की स्थापना की गई थी। इसमें 10 देश थे, अभी 11वें देश के रूप में पूर्व पूर्वी तिमोर कह सकते हैं या तिमोर लेस्ते को शामिल किया गया है। और जो आसियान है उसमें एक देश है थाईलैंड, जिससे संबंधित यह प्रश्न है। ये रहा दोस्तों थाईलैंड, और थाईलैंड की सीमा तीन देशों से, चार देशों से कह सकते हैं। यह है आपका म्यांमार, याद रख लीजिएगा म्यांमार से भी इसकी सीमा लगती है। यह प्रश्न पूछेगा आपसे, तो थाईलैंड की सीमा म्यांमार से लग रही है। यहां पे दिख रहा है एक देश है लाओस, लाओस से भी इसकी सीमा लग रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपका यहां पे मलेशिया है, मलेशिया से भी थाईलैंड का विस्तार यहां तक है, ये है, मलेशिया से भी इसकी सीमा लगती है। और यहां है एक देश कंबोडिया, यानी कि मलेशिया, कंबोडिया, इसके अलावा लाओस और म्यांमार, इन चार देशों से थाईलैंड की सीमा लगती है। और थाईलैंड का जो कैपिटल है वह बैंकॉक है। और सबसे जो बड़ी बात है, यहाँ पे एक देश है आसियान के अंतर्गत, इनसे प्रश्न पूछा हुआ है, आप चाहें तो क्रॉस चेक कर सकते हैं। ये देश है लाओस, जिसका कैपिटल वियंतियन है, और इससे भी प्रश्न पूछा हुआ है, आसियान का ये जो देश है यह लैंड लॉक्ड है, यानी कि स्थल अवरुद्ध देश है। क्या नाम है उसका? लाओस। एक तरफ इसका, इसके वियतनाम है, दूसरी तरफ थाईलैंड है, कंबोडिया लगा हुआ है, यानी कि यह स्थल अवरुद्ध देश है। और यह भी प्रश्न यूपीपीसीएस से पूछा हुआ है। तो हमें आप लोगों से फिर से विनम्र निवेदन है कि आप लोग एक बार मैप को जरूर ठीक से कर लिया कीजिएगा। यूपीपीसीएस में तो बहुत सारे प्रश्न, विशेषकर ऐसे प्रश्न पूछे हुए हैं, आप चाहे तो देख सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं, लेकिन उससे पहले आप लोगों से फिर से रिक्वेस्ट है कि आप लोग एक बार मैप को जरूर देख लीजिएगा। हमने बताया ना कि तिमोर को अभी शामिल कर लिया गया है, यह है आपका ईस्ट तिमोर या तिमोर लेस्ते, जिसे आसियान के अंतर्गत शामिल कर लिया गया है, ग्यारहवां देश है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं।
प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। हाल ही में श्रीलाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान 2023 हिंदी की प्रसिद्ध लेखिका मधु कांकरिया को प्रदान किया गया है। तो पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है भैया, इफ्को सम्मान दिया गया है मधु कांकरिया जी को, ठीक है। दूसरा है, इफ्को द्वारा यह सम्मान प्रतिवर्ष हिंदी और अंग्रेजी से संबंधित लेखकों को शहरों में गरीबी से संबंधित समस्याओं को रेखांकित करने वाले प्रयासों के लिए प्रदान किया जाता है। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत है। क्यों गलत है? प्रतिवर्ष दिया जाता है, इफ्को द्वारा दिया जाता है, लेकिन किसके लिए दिया जाता है? यह गांव गांवों क्षेत्रों में, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्रों में कृषकों से संबंधित समस्याओं इत्यादि के लिए दिया जाता है, हिंदी में, न कि अंग्रेजी में। तो प्रतिवर्ष यह हिंदी में दिया जाता है। ग्रामीण क्षेत्रों में, ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि, ग्रामीण क्षेत्रों में ग्रामीणों से संबंधित कृषि संबंधित जो समस्याएं हैं उनके लेखांकन के लिए जो ऐसे लेखक होते हैं उनके सम्मान के लिए यह सम्मान प्रतिवर्ष दिया जाता है। यानी कि इसका जो आंसर है दो गलत है, एक सही है, इसका सही आंसर हो जाएगा एक। A is the right answer. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। 14 अक्टूबर 2023 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा महिलाओं की आत्मनिर्भरता, सुरक्षा और आत्मसम्मान हेतु मिशन शक्ति के चौथे चरण की शुरुआत की गई थी। कब किया गया था? 14 अक्टूबर 2023 को मिशन शक्ति 2020 में शुरू किया गया, लेकिन इसके चौथे चरण की शुरुआत अभी हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया है। दूसरा स्टेटमेंट है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश की महिलाओं की सुरक्षा, महिला संबंधी अपराधों को नियंत्रित करना, सम्मान दिलाना, स्वावलंबी बनाने हेतु मिशन शक्ति की शुरुआत 2020 में अभी बात हो रही थी। दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, पहला भी सही है। एंड थर्ड देखते हैं, महिलाओं की उपलब्धियों, महिला समानता तथा महिलाओं के बारे में जागरूकता, महिला से संबंधित जो समस्याएं हैं उनके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए प्रतिवर्ष 10 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 10 मार्च को नहीं मनाया जाता है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। यानी कि तीसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला दूसरा सही है, इसलिए इसका ए सही आंसर है। तो प्रतिवर्ष 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, महिलाओं की जो उपलब्धियां हैं उनसे संबंधित बातों के लिए। अब आपको कमेंट करके बताना है कि महिला आयोग का गठन कब किया गया था। <clears throat> बहुत आसान सा प्रश्न है और ये भी पूछा हुआ है कि महिला आयोग का गठन कब किया गया था। एक बार आप जरूर कमेंट करके बताइए, महिला आयोग का गठन कब किया गया था। आपको बताना है कि महिला आयोग का गठन, एक बार जरूर कमेंट करके बताइएगा।
महिला आयोग का गठन कब किया गया था? एक बार आप कमेंट करके बताएंगे। राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन कब किया गया था, इसकी चेयरपर्सन कौन है? बहुत छोटा सा फैक्ट है, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो 8 मार्च को प्रतिवर्ष क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। इसमें कुछ ऐसे प्रश्न भी रखे गए हैं वन लाइनर टाइप से जो यूपीपीसीएस के लिए इंपॉर्टेंट है, ro/ARO के लिए इंपॉर्टेंट है, उनको भी इसमें शामिल किया गया है। प्रश्न है, निम्न में से निम्न में से गलत विकल्प का चयन कीजिए, यानी कि यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसी में से कोई एक विकल्प है जो गलत है। कह रहा है, याद रख लीजिएगा, सैन्य अभ्यास से पिछले सेशन में भी प्रश्न था, एक दिन ना शामिल करके इसको डेली एक एक दो दो क्वेश्चन रहेगा तो आपका सैन्य अभ्यास कंप्लीट हो जाएगा। एक दो क्वेश्चन पूछ लेता है। तो नोमैडिक एलिफेंट, क्या दोस्तों <coughs> नाम है नोमैडिक एलिफेंट सैनिक सैन्य अभ्यास भारत और मंगोलिया के बीच जुलाई 2023 में उलान बटोर जो मंगोलिया का कैपिटल है, यह भी पीसेस में पूछा हुआ है, कैपिटल भी पूछ लेता है। कुछ ऐसे उल्ट मतलब ऐसे जो आपको याद नहीं होगा, हाँ कुछ जानते रहेंगे कैपिटल तो जरूर आप क्वेश्चन सही कर सकते हैं। तो नोमैडिक एलिफेंट 2023 भारत और मंगोलिया के बीच में जुलाई 2023 में उलान बटोर जो मंगोलिया का कैपिटल है वहां पे आयोजित किया गया। क्या नाम है? Nomadic elephant. तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। दूसरा, भारत ऑस्ट्रेलिया इंडोनेशिया, क्या दोस्तों भारत ऑस्ट्रेलिया इंडोनेशिया त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास 2023 हिंद महासागर में 20 से 23 सितंबर, क्या दोस्तों 20 से 23 सितंबर के बीच हिंद प्रशांत क्षेत्र में आयोजित किया गया था। यह त्रिपक्षीय था, नाम था समुद्री अभ्यास 2023। भारत ऑस्ट्रेलिया और क्या नाम था आपका, भारत ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया। इसमें जो आईएनएस सह्याद्री है, भारत की जो युद्धपोत है, उसने इसमें पार्टिसिपेट किया था। तो दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, पहला भी सही है। कह रहा है एक्सरसाइज धर्म गार्जियन भारत और जापान के बीच में फरवरी मार्च 2023 में जापान के शिगा प्रांत में आयोजित किया गया था। तो धर्म गार्जियन भारत और जापान के बीच में होने वाला एक एक्सरसाइज है, यह भी सही है, यानी कि तीनों ए बी सी तीनों सही है। तो ऑब्वियस है जो डी है वो गलत होगा। तो डस्टलिक 2023 सैन्य अभ्यास भारत और ताजिकिस्तान के साथ पिथौरागढ़ में फरवरी मार्च 2023 में आयोजित किया गया था। तो जो डस्टलिक जो सैन्य अभ्यास है वह भारत और ताजिकिस्तान के बीच में आयोजित नहीं होता है, भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में आयोजित होता है। किसके बीच में दोस्तों? भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में, याद रख लीजिएगा। तो डस्टलिक 2023 सैन्य अभ्यास भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में आयोजित होता है, ठीक है।
डस्टलिक नाम है और भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में यह आयोजित होता है। तो डस्टलिक 2023 उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में आयोजित हुआ था भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में, ठीक है। तो यानी कि इसका हमें आंसर मिल गया, डी इसका आंसर है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये चारों जरूर विकल्प के आधार पे देख लीजिएगा। कल हमने चार बताया था, कल के वीडियो में चार थे, आज के वीडियो में चार है, यानी कि आठ मिलिट्री एक्सरसाइज हो गए हैं, सात आठ और होंगे, दस और होंगे, तो आपका कंप्लीट हो जाएगा मिलिट्री एक्सरसाइज। आप ऐसे ही बस पढ़ते रहिएगा उसको, ठीक है। धर्म गार्जियन भारत जापान आपका, इसके अलावा यह जो समुद्री अभ्यास 2023 है वो भारत ऑस्ट्रेलिया इंडिया के बीच में है। इसके अलावा डस्टलिक 2023 भारत उज्बेकिस्तान के बीच में है। इसके अलावा आपका नोमैडिक एलिफेंट भारत मंगोलिया के बीच में, आसानी से याद हो गया, ठीक है। अब हम एक बार थोड़ा सा मैप देखते हैं ताकि इस प्रश्न को बेहतर बनाया जाए। इसलिए कि यदि आप पुराने पेपर्स को देखेंगे, यूपी पीसीएस के पेपर को, तो उसमें जापान, ये जापान का मैप है दोस्तों, ये जापान का मैप है और इसमें कई आइलैंड है, कई द्वीप है। जापान कई द्वीपों में बटा हुआ है। ये आपका जो सबसे बड़ा द्वीप है ये होन्सु है, यहां तक दिख रहा होगा आपका होन्सु है, ये सबसे बड़ा जापान का द्वीप है। यहीं पे इसका जो कैपिटल है टोक्यो या होन्सु द्वीप में ही है। यह भी प्रश्न पूछा हुआ है। नागोया का मैदान कहाँ है, यह भी प्रश्न पूछा हुआ है। तो एक बार मैप निकाल लीजिएगा, होन्सु जापान का सबसे बड़ा द्वीप है, जापान की बात हो रही है। हमें क्या करना है कि हम चाह रहे हैं कि मैप भी हम साथ में ठीक कर लें, तो हमने जापान को देख लिया। तो ये प्रश्न पूछा हुआ है, जापान का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, होन्सु है। एक बार पूछा हुआ है होकैडो, एक ही बार पूछा हुआ है बेसिकली होकैडो के बारे में पूछा हुआ है कि जापान का सबसे उत्तर में स्थित द्वीप कौन सा है, तो ये होकैडो है, ये सबसे उत्तर में है, ठीक है। सबसे दक्षिण भी पूछ सकता है, तो आपका सबसे दक्षिण क्यूसू है, यहां पे दिख रहा है क्यूसू लिखा हुआ है। यदि सबसे छोटा पूछता है तो सिकोकू कह सकते, कह सकते हैं। तो एक बार जापान के मैप को जरूर आप देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे ही मान लीजिए यदि ये बात हुई है भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में बात हो रही है, चूंकि उज्बेकिस्तान के साथ डस्टलिक 2023 का भी आयोजन किया गया है, तो एक बार उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान के बीच में एक छोटी सी झील है जिसके प्रश्न पूछा हुआ है आपके यूपीपीसीएस के ही एग्जाम में, तो उसको भी हमें ठीक करना होगा। क्या पूछा था, जैसे यहां पे है कजाकिस्तान ऊपर में और ये बीच में अरल सागर है, अरल सी या अरल सागर झील, और ये नीचे है आपका उज्बेकिस्तान। तो कजाकिस्तान उज्बेकिस्तान के बीच में एक छोटी सी झील है जिसे अरल सी के नाम से जानते हैं। इसकी सीमा लगातार कम होती जा रही है। इससे संबंधित एक बार प्रश्न पूछ लिया था यूपीपीसीएस में। तो हमें क्या करना है कि हमें, हमने आपसे बताया था कि एक बार कैस्पियन सी आप लोग के लिए थोड़ा सा वर्क है, बहुत जरूरी है। यदि सच में ईमानदारी से प्रयास कर रहे हैं कि हमें ro/ARO का एग्जाम पास करना है, यूपीपीसीएस का एग्जाम पास करना है, दोनों आसपास हैं, और भी कोई एग्जाम पास करना है, तो बेसिकली यूपी के लिए तो निश्चित रूप से तो आपको कैस्पियन सी के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट है कैस्पियन सागर, ये बेसिकली है क्या, एक झील ही है। कैस्पियन सी से लगे हुए जो देश हैं, इसके अलावा ब्लैक सी से लगे हुए देश, अरल सी से लगे हुए देश, ऐसे ही करके बाल्टिक सागर यानी कि बाल्टिक जो सागर है, बाल्टिक सी से लगे हुए देश, बाल्टिक स्टेट जिसे किन किन को बोला जाता है, नॉर्थ सी से किन किन देशों की सीमा लगती है। और हमने आपको कल के मैप में बताया था, आ, कल आपको होमवर्क दिया था कि आप भूमध्य सागर से लगे हुए देशों को, मेडिटेरेनियन सी से लगे हुए देशों को भी याद कर लीजिएगा, आयोनियन सी से लगे हुए देशों को भी याद कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे प्रश्न तो पूछता है और मैप एक दिन में तैयार नहीं होगा। यदि आप आज से भी कोशिश करेंगे साथ में सेशन के, तो निश्चित रूप से आपका मैप कंप्लीट हो जाएगा। तो इसी के साथ ये प्रश्न और आंसर का जो दौर है यह तो समाप्त होता है, लेकिन आगे है आपके यूपी एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण कुछ वन लाइनर फैक्ट, जो अब क्या होगा, कंटेंट धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। कंटेंट तो बेहतरीन है, इसमें कोई if but नहीं है, बस आपको एक स्ट्रैटेजी के तहत मेहनत करना है, लेकिन अब कंटेंट थोड़ा सा ज्यादा बढ़ाया जाएगा। ठीक है, सेशन का टाइम अभी थोड़ा सा कम रखा जा रहा है, धीरे धीरे इसको बढ़ाया जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे वन लाइनर में है आपको उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा मथुरा जिले के चंद्रभान, नगला चंद्रभान गांव में पंडित दीनदयाल उपाध्याय धाम पर चार दिवसीय एक स्मृति जन्मोत्सव मेला का उद्घाटन किया गया ग्यारह अक्टूबर 2023 को। तो नगला चंद्रभान गांव, वहीं पे दीनदयाल उपाध्याय जी का जन्म हुआ था, उसको याद कर लीजिएगा, वहां से पूछता है। वहां पे जन्मोत्सव, एक जन्मोत्सव मेला आयोजित हुआ था जिसका उद्घाटन मुख्यमंत्री जी ने किया था, तो एक बार पूछा भी है, आप जान लीजिएगा। उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा अंतर्राष्ट्रीय आलू अनुसंधान केंद्र की शाखा आगरा में खोले जाने का 2023 में मंजूरी प्रदान किया गया है। ठीक है, दूसरा है, ये अलग है, उत्तर प्रदेश के अयोध्या जिले में पहला मंदिर संग्रहालय बनाया जाएगा, यह भी देख लीजिएगा। इसके अलावा उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में 8 अक्टूबर को, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में 8 अक्टूबर, डेट याद रखिएगा, पूछ लेता है, 8 अक्टूबर 2023 को वायुसेना दिवस, वायु सेवा दिवस परेड यानी कि और उसके अंतर्गत वायु प्रदर्शनी जिसको आप फ्लाई पास्ट कहते हैं, का आयोजन किया गया था। कब किया गया था? 8 अक्टूबर को। बहुत भीड़ हुई थी, लाखों की भीड़ थी वहां पे, तो इसको याद कर लीजिएगा। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में Indian Society of Blood Transfusion Immunohaematology, यानी कि आप इसको जानिएगा कि किससे संबंधित शाखा है, कि 48वीं वार्षिक कॉन्फ्रेंस ट्रांसकॉन, ट्रांसकॉन 2023 22 23 का शुभारंभ किया गया था। एंड लास्ट है, ये सारे वन लाइनर हैं, वो इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा वन्य प्राणी सप्ताह की अवसर पर वन्य जीव संरक्षण और सतत पर्यटन विकास विषय कार्यशाला का शुभारंभ 6 अक्टूबर को किया गया। अब सिर्फ इतने से काम नहीं चलेगा, इन जो भी वन लाइनर है इस पर थोड़ा सा आपको जोर देने के लिए इसको रखा गया है कि आप इसको थोड़ा सा पढ़ लेंगे। ठीक है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग थोड़ा सा इसको जरूर पढ़ लीजिएगा। आज गूगल का जमाना है, एक मिनट के लिए डालेंगे आपको सेकंड में पता चल जाएगा। ठीक है, तो आज का यह सेशन इसी के साथ समाप्त होता है दोस्तों। आप लोग बने रहिए जो लोग नए हैं, जो लोग नए वीडियो देखेंगे वह LV IAS channel, YouTube channel को सब्सक्राइब कर लेंगे। सेशन लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, आप लोगों के लिए उपयोगी साबित होगा। निश्चित रूप से यह वीडियो बहुत उपयोगी है आप लोगों के लिए। आप जब ये एग्जाम होगा और यदि आपने जैसा बताया जा रहा है उसके हिसाब से मेहनत किया तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। तो इसी उम्मीद के साथ और आप अच्छे से मेहनत करेंगे इस विश्वास के साथ आज का ये सेशन समाप्त होता है। नमस्कार, धन्यवाद।